नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूं। अभी तक हमने जितने नंबर्स देखे हैं उसमें मोटा-मोटी मुझे दो तरीके की कंपनियां दिखी हैं, एक IT Stocks और दूसरे हैं मेरे favourite stock market service providers. ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके आने वाले पाँच साल, दस साल, तीन साल के लिए तो बहुत यूजफुल है, लेकिन उससे भी ज़्यादा यूजफुल हो सकती है अगर आप छः महीने के लिए बाजार में कुछ स्टॉक्स को तलाश रहे हैं तो। पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं इस वीडियो में बात क्या करने वाला हूं। देखिए, हमने दो तरीके की बात करी, एक IT Stocks और एक स्टॉक मार्केट सर्विस प्रोवाइडर्स, जो मैं आपके साथ कंटिन्यू डिस्कस करता रहता हूं। सबसे पहले तो IT Stocks के मैक्सिमम नंबर्स आप लोगों ने देख लिए हैं और दिग्गज IT company के तो सबके ही आ गए हैं, TCS, HCL Tech, Wipro, Infosys, Tech Mahindra, सबके देख लिए आपने। अगर हम दिग्गज IT में काउंट करें तो नेगेटिव में HCL Tech ही आपके लिए Friday post market negative number है और बहुत नेगेटिव है। बाकी नेगेटिव ऐसा कहीं दिखा नहीं, और प्राइस वाइज करेक्शन तो किसी भी स्टॉक में नहीं दिखा मुझे रिजल्ट्स के बाद लार्ज कैप IT से। मिड कैप IT में बहुत कुछ हुआ है, उसको मैं साइड कर देता हूं। अब दूसरे नंबर पे अगर मैं सेक्टर स्पेसिफिक देखूं तो ना मेरे पास फार्मा के नंबर आए हैं, ना केमिकल के आए हैं, ना टेक्सटाइल के आए हैं, तो बड़े लेवल पे नहीं है। अब आप स्टॉक मार्केट सर्विस प्रोवाइडर में कहां कहां गए हैं सुनिए। हमारा C H D F C A M C number पेश कर चुका है, हमारा निपॉन ए एम सी पेश कर चुका है, U T I A M C, पांच पैसा कैपिटल, एंजल वन, तो ब्रोकिंग इंडस्ट्री से दो नंबर आ गए हैं और म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री से तीन कंपनियों के नंबर आ गए हैं। तो बड़े लेवल पे स्टॉक मार्केट सर्विस प्रोवाइडर्स के नंबर आ गए हैं। और अगर मैं आपको स्पेसिफिक बताऊं तो पांच पैसा कैपिटल को छोड़ दूं मैं तो बाकी की I think H D F C A M C भी लाल निशान में गया था, तीन परसेंट टूटा था अपने रिजल्ट्स के बाद। तीन कंपनियां ऊपर गई हैं। एंजल वन रिजल्ट के बाद गैप अप ओपन हुआ था नौ परसेंट और सेम डे आपके लिए पूरा फ्लैट या दो परसेंट नेगेटिव बंद हुआ है, लेकिन ओपन गैप अप हुआ था नौ परसेंट। ठीक है, अगर मैं बात करूं यूटीआई एएमसी की तो चार परसेंट गैप अप हुआ। अगर मैं बात करूं आप सभी के साथ एक और स्टॉक जो मैंने खुद भी प्ले किया था, आप सभी के साथ डिस्कस किया था कि इसके नंबर अच्छे आ सकते हैं और मैंने इसको प्ले किया है और वो स्टॉक सीधे बीस परसेंट तक ऊपर मेरे को देखने को मिला था। अभी मेरे नंबर ही नाम ही याद नहीं आ रहा उस स्टॉक का, जिसमें दो दिन पहले मैंने खुद उस स्टॉक में ट्रेड मारा है। तो ये सारी चीजें आपको क्या दिखा रहा है, I I F L one one one, I I F L wealth management का थ्री सिक्सटी वन वेल्थ जिसका नाम है, उसमें मैंने खुद भी आपके साथ डिस्कस किया था, डिस्क्लेमर देके, वो बीस परसेंट ऊपर खुला, हालांकि तेरह चौदह पंद्रह परसेंट के करीब सेटल होके ओपन हुआ था, वहीं हमने प्रॉफिट बुक किया था। तो ये आपको क्या दर्शा रहा है कि इंटरेस्टिंग नंबर आ रहे हैं। लेकिन अब आएगी असली कहानी।
अगर आप नोटिस कर रहे हो, अप्रैल मंथ में बाजार ने इन्वेस्टर्स को बहुत दुखी करा है। अगर आपने नोटिस किया तो मार्च मंथ में मार्केट ने बाजार, बाजार ने इन्वेस्टर्स को बहुत दुखी किया। तो मार्च और अप्रैल में जो ये दुखी किया है ना इन्वेस्टर्स को, इस बीच में काफी सारे इन्वेस्टर्स ने म्यूचुअल फंड में रिडम्पशन मारा है। रिडम्पशन का मतलब समझते हो आप? जैसे स्टॉक मार्केट में Demate Account में पैसा होता है और आप विड्रॉ कर दो, उसी तरीके से म्यूचुअल फंड में आप शेयर्स खरीदते हो, पैसा लगाते हो और आप उस पैसे को वापस निकाल लो, उसे रिडम्पशन कहते हैं। तो म्यूचुअल फंड कारोबार में या फिर आप डायरेक्ट इक्विटी मार्केट में देखें तो मुझे लगता है क्वार्टर वन जो आएगा वहां प्रॉब्लम आ सकती है। यानी कि इस कंपनियां जो बहुत ही स्मूथली ऊपर जा रही हैं वो अगले तीन से छह महीने प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं, क्योंकि बेस बहुत हाई हो गया है अब। बीते कुछ समय में जिस हिसाब से इन्होंने पैसा बना के दिया है, जिस हिसाब से क्लाइंट आए हैं, अब वो छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि पैसा नहीं बन रहा है। तो अब दो क्वार्टर यहाँ दिक्कत रह सकती है, तो थोड़ी सावधानी से काम करें। ये तो हो गया छह महीने का व्यू। अब आता हूं तीन साल, पांच साल, दस साल, उनके लिए क्रिस्टल क्लियर रिवर्ट्स में राय है कि अगर कोई डिप आती है तो आप लॉन्ग टर्म पर्पस से खरीदो इन शेयर को और लेके बैठ जाओ। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? मेरे वही कारण है कि आप एक ऐसे देश में हो जो पॉपुलेशन के मामले में नंबर वन है। आप एक ऐसे देश में हो जहां पे फाइनेंस को लेकर ज्यादा जागरूकता नहीं है, लेकिन अब धीरे-धीरे अवेयरनेस आ रही है। तो जैसे-जैसे इन्वेस्टर्स अवेयर हो रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं मार्केट में, इवेंचुअली पैसा तो मार्केट में ही आ रहा है वो, और जब मार्केट में आ रहा है तो मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑलमोस्ट बड़ा होता ही चला जाएगा, कंपनियों के स्टॉक की डिमांड बढ़ती चली जाएगी। तो ये सारी चीजें शेयर बाजार के लिए बेहद पॉजिटिव हैं, जो कि लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करने का काम कर रही हैं। आप देखो ब्रोकिंग इंडस्ट्री में Angel One, Share India Securities में आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, साथ ही साथ मोतीलाल ओसवाल। आप सभी के साथ एएमसीज में मेरे को कैफिन टेक्नोलॉजी और कैम्स मोनोपोली है म्यूचुअल फंड ट्रांसफर एजेंसी के, वो बढ़िया लगते हैं। बाकी मैं एएमसी कंपनीज पे ज़्यादा रिसर्च करता नहीं क्योंकि बहुत कंपटीशन है। सेम ब्रोकिंग इंडस्ट्री में मेरे को रिसर्च करनी नहीं है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन एंजल वन क्योंकि लीडर है तो वहाँ मेरे को वो पसंद आ जाता है। CDSL single depository market में लिस्टेड है, मोनोपोली है। बीएसई सिंगल एक्सचेंज मार्केट में लिस्टेड है, वह मोनोपोली है। तो ये तो छोड़ने वाले हैं ही नहीं। वेल्थ मैनेजमेंट में तीन कंपनियां हैं, तीनों बढ़िया लगती हैं, Anand Rathi, Nuvama, IIFL one wealth, या जिसका नाम अभी 361 वेल्थ हो चुका है। तो ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए तो सुपर्ब है, लेकिन आने वाले एक से दो क्वार्टर में प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि लोग छोड़ के जा रहे हैं बाजार, और अगर प्रॉब्लम में गिरावट आए तो वो लेने का मौका होगा। तो आप इन Stocks की वॉच लिस्ट बना लो और रिजल्ट्स को ध्यान में रखो, बस इस क्वार्टर के नहीं, क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के। होप आपको ये सारी जानकारी समझ में आई होगी और आगे चलकर आपके काम भी आएगी। Thank You So Much For Watching This Video. Good night guys.